तो जानते हैं कि लक्ष्मण जी ने ऐसा क्या मांगा माता सीता से कि माता सीता मूर्छित हो गई। एक बार shreeram ने लक्ष्मण जी से पूछा कि तुम इतने उदास और दुखी क्यों हो? तब shreeram से लक्ष्मण जी ने कहा कि जब से भाभी आई हैं मुझे आपके चरण सेवा का सौभाग्य ही नहीं मिला और मैं आपकी चरण सेवा के बिना नहीं रह सकता। तब shreeram ने कहा कि रघुकुल की रीति के अनुसार होली के दिन देवर अपनी भाभी से जो कुछ मांगे भाभी को देना होता है, तो तुम होली के दिन मेरी चरण सेवा का अधिकार मांग लेना। लक्ष्मण जी खुश हो गए और होली के आते ही प्रणाम करते समय लक्ष्मण जी ने सीता जी से राम जी की चरण सेवा का अधिकार मांगा, जिसे सुनते ही सीता जी मूर्छित हो गई। तब दौड़े दौड़े shreeram के पास गए लक्ष्मण जी और तब राम जी ने कहा कि तुम ऐसा कहना कि एक चरण सेवा का अधिकार मेरा और एक चरण सेवा का अधिकार आपका, और आप जब भी भैया के चरण सेवा करें तो मुझे बुला लिया करें। लक्ष्मण जी ने ऐसा ही किया। तो इस तरह से होली के दिन लक्ष्मण जी को shreeram के चरण सेवा का अधिकार मिला। जय shreeram.